जैहिं सात्यों बेलकम टू सेल्फ इस्टेटी किलासेश विस्टुमित जेन यूटूब सेन में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज फिर हमारी परियावन की कक्छा इस्टार होने वाली है तो सभी लोग वीडियो को लाइक करते हैं ठीक है और सभी को वीडियो को सेर भी क करना है Instagram में जुड़ने के लिए आप सर्फ समिच जैन सेल्फ इस्टेडी किलासेश सर्च करेंगे ठीक है WhatsApp से जुड़ने के लिए WhatsApp नमबर दिया है और इस पर वीडियो आप देख रहा है उसके नीचे चैनल का नाम दिया है इस पर आप किलिक करेंगे तो पूरी की पूरी प्लेजिस्ट उपर खोलेगी ठीक है, तो आप पूरे के पूरे वीडियो एक साथ देख सकते हैं, boresebook से जोड़ने कि लिए सुमिज़ने के लिए, टेलीग्राम ग्रोपி से तो आपको बताना है गोल्ड मेंड पुरुसकार किस हेतु दिया जाता है तब आपका राइट आंसर होगा परेयावन सुरक्षा के लिए उल्लिय खनी एक कार हेतु गोल्ड मेंड पुरुसकार दिया जाता है ठीक है अंगला प्रस्ण है ग्रीन नोविल के रूप में जाना जाता है प्रस्ण किरमांक दो तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा गोल्ड मेन पुरुसकार गोल्ड मेन जो पुरुसकार है ग्रीन नोविल पुरुसकार के रूप में जाना जाता है ठीक है याद रखना है गोल्ड मैन पुरुषकार पाने वाले भारतिये हैं तो आपको बताना है प्रश्निक रमांक तीन का उत्तर गोल्ड मैन पुरुषकार पाने वाले जो भारतिये हैं वो कौन-कौन से भारतिये हैं तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेधा पाटकर रासीदा वी चंपादेवी एमसी महता और रमेश अगरबाल ठीक है आपसे सीधा सा क्वेश्चन पूछा जाएगा निम्नमे से बताइए प्रस्कार मिला है या फिर किसको किसको गोल्डबेन पूर्सकार नहीं मिला है तो मेधा पाटकर राजदावी चंपादेवी एमसी महता रमेश अगरबाल एचीज आपको पता होनी चाहिए इन्हें गोल्डबेन पूर्सकार से नवा जा गया है अंगला कोस्चन देखेंगे गिलोबल पास्टो पूर्सकार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है गिलोबल पास्टो जो पूर्सकार है वो किसके द्वारा प्रदान किया जाता है प्रस्न किरमांग चार तब आपका बिल्कुत सही आंसर क्या हो जाएगा सन्युक्त राष्ट परिया वरन कारिक्रम द्वारा ठीके ये जो है क्या किया देता है UNEP द्वारा गिलोबल पास्तो प्रुश्कार प्रदान किया जाता है ठीके अंगला क्वेस्चन देखें भारत में सरवादिक जयोवित्ता पाई जाती है तो कहां पर पाई जाती है भारत में सरवादिक जयोवित्ता बताना है आपको प्रश्क्रमांग 5 तब आपका बिलकुर सही आंसर होगा पस्चमी घाट या फिर सान्त घाटी नेक्स परियावनगा सुध्दटा का प्रतीक है क्या है प्रतीक? प्रस्चनिक्रमा चैनल सुध्दटा का प्रतीक मना जाता है तब आपका बिल्कुस सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपको बताना है प्रतीक माना जाता इको मार्क क्या माना जाता इको मार्क ठीक है अंगला है खाद सुद्धता का प्रतीक है तो खाद सुद्धता का प्रतीक क्या है अभी हमने परेया बन सुद्धिता का eco mark देखा अब खाद सुद्धिता का प्रतीक तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा egg mark खाद सुद्धिता का जो प्रतीक है वो क्या है egg mark ठीक है ABC protocol किसे कहा जाता है ABC protocol प्रेफने करमांग 8 तब आपका बिलको सही आंसर होगा नागोया प्रोटोकाल को A-B-C प्रोटोकाल भी कहा जाता है तीक है नागोया प्रोटोकाल को अंगला question देख लेते हैं दोस्तो राष्टिय परियावनद अभियांत्र की सोज संस्थान छेत्रीय केंद्र है तो कहां है राष्टिय कोलकाता में हैं चिन्नाई एधरावाद दिल्ली और मुंबई में ये छेत्री केंद्र हैं वैसे अगर बात करें राज्टी परियावरण अधी अभियांत्र की सोच संस्तान कहां पर है तब आपका उत्तर होता है कहां पर नागपुर में ठीक है लेकिन इसके जो छेत्री जाती है प्रश्न क्रमांक 10 अगरे तब आपका बिल्कु सही आंसर किता होगा प्रत्तेक चार वर्स में बागों की गड़ना की जाती है ठीक है प्रत्तेक चार वर्स में अंगला कोश्चन जयो इधन नीती लागू करने वाला देश का पहला राज कौन सा है जयो इधन नीत प्रश्न क्रमांक 11 अगरे तब आपका बिल्कु सही आंसरों का राजिस्थान ठीक है जयो इधन नीती लागू करने वाला पहला जो देश राज है वो है राजिस्थान जारकंड राज गंगा नदी सरक्षन प्राधिकर्ण गठे थुआ तो कब हुआ जारकंड राज गंग नदी सरक्षन प्राधिकर्ण कब गठे थुआ प्रश्न क्रमांक वारा और राइट आंसर होगा वर्स दोहजार नौ में कब हुआ वर्स दोहजार नौ में ठीक है अंगला क्वेश्चे ने जल प्रदूशन ने वारन तथा ने अंत्रन अधिनियम लागू उगा जल प्रद तब आपका बिलको सही आंसर है उन्नीस सो चोहतर में कब हुआ उन्नीस सो चोहतर विश्चो जल दिबस मनाया जाता है प्रश्न क्रमांक पंद्रा विश्चो जल दिबस कब मनाया जाता है तो राइट आंसर होगा वाई समार्च को विश्चो जल दिबस मनाया जाता है ठीक भारत सरकारद्वारा केंद्री एक गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया प्रश्निक्रमांग 16 का उत्तरवताना है तो राइट आंसर हो जाएगा आपका 1985 में कप किया गया अंगला कोचे ने सितंबर 1995 में किसका नाम बदल कर राष्टी एक नदी संरक्षन प्राधिकरण कर दिया गया तो किसका नाम बदल कर कर दिया गया 1995 में तब आपका बिलकु सही आंसर क्या होगा केंद्री एक गंगा प्राधिकरण का 1995 में नाम बदल कर कर दिया गया राश्टिये नदी संरक्षन प्राधिकरण ठीक है अंगला को चले को राश्टिये गंगा नदी वेसिन प्राधिकरण का गठन का भुगा प्रस्ण किरमांग 18 तब 18 का उत्तरों का फरवरी 2009 में किया गया घीक है किस पर्यावन विदकोज जलपुरुज कहा जाता है प्रश्ण करमांग 19 किस पर्यावन विदकोज जलपुरुज कहा जाता है तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा राजेंद्र सेह ठीक है राजेंद्र सेह को जल पुरुस कहा जाता है पीने के पानी को सुध्ध करने के लिए प्रियोग में किसे लाया जाता है पीने के पानी को सुध्ध करने में प्रियोग में लाया जाता है तो किसी लाए जाता है किया गया था 21 सब्सक्राइब औरो आपको है तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वह 1997 में ठीक है, डाल्फिन सरक्षन कारिकर मारा मिक्या गया 1997 में अंगला कोच्चन भारत का राष्टिय जडी जीव कौन सा है प्रश्न किर्मान को वाई राष्टिय जडी जीव बताना है तो कौन सा है तब आपको बिल्कु सही आंसर होगा डाल्फिन ठीक है अंगला कोच्चन भारत का राष्टिय संस्थान फिए जीव मत voilà है ध्राबाद में विस्ट्टू परिवेस दिवस कब मनाया जाता है प्रश्न किर्मान 24 तो राइट पाइट आंसर क्या होजयगा five October को विस्ट्टू परिवेस दिवस मनाया जाता है ठीक है अंगला क्वेश्चन विश्च तंबाकू निरोध दिवस मनाया जाता है 25 विश्च तंबाकू निरोध दिवस तब आपका बिलकुँ सही आंसर होगा 31 माई को 31 माई को मनाया जाता है विश्च तंबाकू निरोध दिवस और 22 माई को जिय वित्ता दिवस ठीक है याद रखना है कि पासिज केंदरी इस्टी के dire commercial संस्थान जिस्थ तो यह संस्थान इस्थ है तो कहां संस्था तो कहां पर रहाएं इस्थे थे नियी quand भीटिए से लिवार्ट वराष्फर ने जोगंगर नियूद्टी को मिवस्थान पर इन्टीक इप परवस्ते थे इंडियान इंस्ट्टीट ओफ एकोलोजी एंड एंवार्मेंट अभस्ते थे तो कहां परवस्ते थे प्रश्णिकरमांग 27 27 और 27 का आपका राइट आंसर होगा नई दिल्ली में कहां परवस्ते थे नई दिल्ली प्रतिस्टित टाइलर पुरुषकार जिस छेत्र में प्रदान किया जाता है वह है टाइलर पुरुषकार के छेत्र में प्रदान किया जाता है 28 तो राइट आंसर हो जाएगा परियावर्ण सर्रक्षन के छेत्र में यह पुरुसकार प्रदान किया जाता है ठीक है परियावर्ण सर्रक्षन गिलोबल 5000 पुरुसकार प्रदान किया जाते हैं तो किस छेत्र में राइटसरों का परियावन प्रती रक्षा कि लिए के लिए गिलोबल 5000 प्रुश्कार फ्रताइंग किया प्रदान किया जाता है अंगला क्वुस्चन है दोस्तो आपका भारत का राष्ब्टिय सामुदृक पार्क इस्तित है तो कहां इस्तित है प्रश्निक्रमांग 30 भारत का राष्ट्रिय सामुद्रिक पार्क इस्तित है इस जेते कच्छ की खाड़ी में, कहां परस्ते जेते कच्छ की खाड़ी में, ठीके, अंगला क्वेश्टन स्वपोशी इस्तर पर उत्पादन को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, प्रश्ण क्रमंग 31. बन तो राइट आंसर होगा प्राथमेक उत्पादक्ता क्या कहा जाता है प्राथमेक उत्पादक्ता स्वपोसी इसतर पर उत्पादन को कहा जाता है प्राथमेक उत्पादक्ता अंगला है जिवधारियों के कार्वनेक और अकार्वनेक बातावरन और पारिस्थित की संबंदों के अध्यन को पारिस्थित्की अथवा पारिस्थित्की विज्ञान कहा जाता है एकतन किसका है यह परिवासा किस ने दिये जियोधारियों के कार्वनेक और अकार्वनेक बातावरन और पारिस्थित्की संबंदों के अध्यन को पारिस्थित्की अथवा उत्तर वताना है आपको सर्व्पृत्ण से नने की शनकारपना प्रक्रस्तावित् अंगला क्वेश्चन देगो घास इस्थल वन तथा मरुस्थल उधारण है तो किस चीज के उधारण है घास इस्थल वन तथा मरुस्थल उधारण है प्रश्चन इकरमांग 34 का इस्थल ये पारस्थितिक तंत्र के कास इस्थल तथा मरुस्थल उधारण है तो किसके हैं इस्थल ये पारस्थितिक तंत्र के प्रतिवी के सरवाद एक छेत पर फैला गुआ पारस्थितिक तंत्र है प्रतिवी के सरवाद एक छेत्र पर पैला हुआ पारिस्थृत्तिक तंत्र है कि तो वे संध्रक सा grants क्वे प्रस्थ्तित की असंध्रक प्रमुखाव्च बताना है और राइट आंसर आपको होगा बनोल मूलन ठीक है बनोल मूलन पास्त की असन्पुलन का प्रमोख कारण माना जाता है निर्जियू कारवनिक तत्वों को अकारवनिक योग को में तोड़ते हैं कौन, 37 का अंसर, तब आपका बिल्कु सही आंसरों को आप घटक, कौन तोड़ते हैं, आप घटक, ठीक है, अंगला क्वेस्चन देखेंगे, ऐसे पदार्थ जिनके ऑक्सी करन के पस्चात, जियूधारियों को उर्जा प्राप्त होती है, कहे जाते हैं, ऐसे पदार्थ जिन और राइट आंसर होगा, खाद्द पदार्थ, क्या कहे जाते हैं, खाद्द पदार्थ, जिनके ऑक्सी करन के पस्चात, जियूधारियों को क्या प्राप्त होती है, उर्जा, वे खाद्द पदार्थ कहलाती है, जियूभार का प्रामेड जिस पारस्तितिक तंत्र में तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा तालाव, ठीक है, UK लिप्टस को उसकी अत्यादिक जल गरन सकती के कारण गोसित किया गया, क्या गोसित किया गया, जदी से बताना है आपको, प्रश्निक्रमांग 40 तो राइट आंसर हो जाएगा परियावरण का सत्रू या परियावरण का दुस्मन, ऐसा भी आता है कि परियावरण के दुस्मन किस ब्रक्ष को माना जाता है, तो वो माना जाता है UK लिप्टस को, है ना, क्योंकि इसकी जो हैत्यादिक जल गरन सकती के कारण इसे आवास को क्या कहा जाता है प्रश्निक्रमा 41 इस्तिर जलकी आवास को क्या कहा जाता है तो राइट आंसर आपका हुझाएगा लेंटिक आवास ठीक है इस्तिर जलकी आवास को कहा जाता है लेंटिक आवास अंगला देख लेते बहते जल की आवास को क्या कहा जाता है बहते जल की आवास को 42 का उत्तर तो वो कहलाता है लोटे का आवास ठीक है बहते जल की आवास को लोटे का आवास कहा जाता है दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रमित छेत्र कहलाता है क्या कहलाता है प्रश्णिक्रमांग 43 दो बिन सवधायों के बीच का जो संक्रांती छेतर है उसे क्या कहा जाता है प्रश्णिक्रमांग 43 तब आपको बिल्कुश सही आंसर होगा एकोटॉन क्या कहा जाता है एकोटॉन ठीक है हर पोशन इस्तर पर उर्जा की मात्रा घटती है या फिर बढ़ती है हर पोशन इस्तर पर उर्जा की मात्रा घटती है या वढ़ती है 44 का उत्र बताना है आपको तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा घटती है हर पोच्ण अस्तर पर उर्जा की मात्रा घटती है बन सेलक्षन अधिनियम लागू किया गया तो कब किया गया बन सेलक्षन अधिनियम प्रश्न किरमा 45 का उत्तर तब आपका बिल्कुस सही आंसर होगा वर्स 1980 में वन सर्रक्षन अधिनियम लागू की अग्याथ कि नवी करनी उर्जा गेर परंपरागत उर्जा के स्त्रोथ हैं तो कौन हैं चार विकल्प हैं आपके सामने चार से एक का चेन करना नवी करनी उर्जा गेर परंपरागत उर्जा के स्त्रोथ कौन है तब आपका बिल्कुस सही आंसर होगा सौर उर्जा, पवन उर्जा, जल उर्जा, ज्वारी उर्जा, ठीक है भूतापिय उर्जा और वायो गैस उर्जा ये जो उर्जा है दोस्तों ये क्या है नवी करणिये उर्जा के स्रोत हैं गेर परंपरागत जिनिकी कहा जाता है अब आपका एक 2011 MPTAT में question आया था कि निवने में से बताईए कौन सा नवी करणिये उर्जा का आनवी करणिये उर्जा का स्रोत है तो आपको पता होनी चाहिए कि आनवी करणिये उर्जा के स्रोत कौन से है और नवी करणिये उर्जा के स्रोत कौन से है ठीक है अंगला question है दोस्तों CNG का प्रमुक संगठन का कौन सा है आपको बताना है CNG का प्रमुक संगठन है तब आपका right answer क्या होगा CNG का प्रमुक संगठन का कौन सा है कहते हैं प्रश्निक्रमांग 48 का अंसर बताना स्वेत महादीप किसे कहते हैं तो आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा स्वेत महादीप स्वेत महादीप कहा जाता है अंटार्क्ट का महादीप को ठीक है अंटार्क्ट का महादीप को स्वेत महादीप के नाम से भी जाना जात सबसे छोटा महादीप कौन सा है प्रश्निक्रमांग 49 बिल्कु सरल आंसर सभी का आंसर सही आन चाहिए तो आपका बिलकुँ सही आंसर होगा आस्टेरिया आस्टेरिया जो है दोस्तों कि सबसे छोटा महादीप माना जाता है आस्टेरिया अंगला question देखलो विस्तु का दूसरा सबसे बड़ा महादीप कुनसा है प्रश्निक्रमांग 50 विस्तु का दूसरा सबसे बड़ा महादीप बताना है आपने पड़ा होगा कि विस्तु का सबसे बड़ा जो महादुईप है वो महादीप है एसिया महादीप ठीके लेकिन बात करें विस्तु का दूसरा सबसे बड़ा महादीप कौनसा है तो आपका उत्र होगा अफ्रीका महादीप कौनसा है अफ्रीका महादीप ठीके पक्षियों का महादीप किसी कहते हैं पक्षियों का महादीप बताना है 51 का अंसर किसी कहा जाता है पक्षियों का हो यह कौन सा है कि सबस्तों का सबसे हुचा पठाल synagogue कौन सा है एंप affected 2016 में प्रश्ण पूछा गयाता है विस्तों का सबसे हुचा पठाल टू का अंव हुँ है कि वेका पामीर का पठाल और यह अषिम पिस्तों का सबसे उंग्चा पठार माना जाता है दोस्तों पिस्तों का सबसे उंग्चा फिलोरी कल्चर संबंदित है तो किसे संबंदित है फिलोरी कल्चर आपने बहुत सी चीज़ें पड़ी है हारतिकरांती पड़ी है और भी एपी कल्चर पड़े हैं ऐसी बहुत सारी च किसे कहा जाता है प्रश्मिक्रमा 54 का अंसर यूरोप का गर्म कंबल किसे कहा जाता है तब आपका बिल्कुस सही आंसर होगा दोस्तों गल्फ स्ट्रीम किसे कहा जाता है यूरोप का गर्म कंबल गल्फ स्ट्रीम को कहा जाता है ठीक है 54 का अंसर गल्फ स्ट्रीम किसे प्राय दीप महादीप को एक प्राय दीप कहाता है अंगला सरवाद एक भूकां पबाला देशाना हैं पर्थिप resilience करमा 56 उस्या स्वाद एकुल थे और आपका तोल किसे यह न पहला क्या कहलाता है प्रतिवी और सूर के बीच चंद्रमा का आ जाना क्या कहलाता है 57 तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा सूर ग्रहन क्या कहलाता है प्रतिवी और सूर के बीच चंद्रमा का आ भुलतना शूर के ऐना कहलेता है, तूशकर है अंगला कुस्च्छन देको, किस क्हुच का घंखत जलसे भी कम है, तो किस क्हुच को बताना है आपको 58 की आपको आपने ग्रय mund पड़े हैं कौनछी ग्रय मैं, ये भी आपने पढ़ा है कौनसा सबसे बड़ा ग्रय है और सबसे चोटा ग्राय है लेकिन आपको बताना है कि जल से भी कम घनत्तों है तो वो सनी का है किसका है शनी शनी ग्राय का सिगरेट के धुये में मुख प्रदूसक कौन है सिगरेट के धुये में मुख प्रदूसक आपको बताना है 59 का अंसर तो आपका बिल्कुँ सही अंसर होगा दोस्तों कार्बन मोनो अक्साइड और बेंजीन यह क्या है ठिगरेट के धुए के मोक प्रदूशक माले आते हैं 59 का अंसर हो जाएगा कार्बन मोनो अक्साइड और बेंजीन गोवर गैस का मोक संगट मोक घटक है तो कौन सा है गोवर गैस का मुक घटक बताना है तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा मेथेन मेथेन जो है कि गोवर गैस का मुक घटक माला जाता है प्रश्निक्रमांग साथ का अंसर प्रत्वी का जुडबा ग्रह किसे कहा जाता है 61 पूछा गया है था MPTED 2011 में गया दोस्तों सुक्र है ना, प्रत्वी का जुडबा ग्रह है प्रत्वी की मेहन ठीक है तो सुक्र आपका बिल्कु सही होगा कृत्पम ब्रफा के लिए उत्तरदाई है क्या उत्तरदाई है कृत्पम ब्रसा के लिए राइट होगा Silver आयोडाई शिल्वार ऐयोडाइड किर्तें बर्सा के लिए उत्तरदाई माने जाती है। और हमते सारेट्स आदि शुंद मौंटरीयल प्रोटोकाल समजोता कब हुआ था। ओजों सररक्षण को रोकने के लिए Montreal Protocol आपको एक और सम्झोह वह बते है। यह हुआ से बन जाता है कि Montreal Protocol का समझोते है। लेकिन यहां पर प्मुचा गया है कि ओज़ुन सरक्षण को रोकने के लिए Montreal Protocol कब हुआ था है। यह समझोता। प्रश्न करम है 63 Congo 6 16 सितंबर 1987 को ठीक है और 16 सितंबर कौन क्या मनाते हैं ओजोन दिवस ठीक है ओजोन दिवस चिकन गुणिया रोग का बाहक है तो चिकन गुणिया रोग का बाहक कौन सा है जल्दी से बताए प्रश्णिक रमांग 64 राइट आंसर होगा दोस्तो एडीज एजिप्टी मच्छर जो होता है वो चिकन गुणिया रोग का बाहक होता है अंगला है पत्तियों का हरा रंग होता है किसके कारण होता है पत्तियों का आपने देखेंगे पेड़ पोदे की जो पत्तियां होती है उनका हरा रंग क्यों हो हो जाएगा ठीक है पत्तियों का भारा रंग अंगला है सूख्ष में जीव विज्ञान का पिता कौन है सूख्ष में जीव विज्ञान का पिता बताना है प्रश्मिक्रमांक 66 सूख्ष में जीव विज्ञान का पिता कौन है तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा लुई पास्चर कौन है लुई पास्चर सूप्ष में जीन जीव विज्यान का पिता है लुई पास्चर अंगला है केंद्रिय चाउल अनुसंदान संस्थान कहां पर इस्थेते हैं प्रश्णिक्रमाउंग 67 का आंसर बताएंगे तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा केंद्रिय चाउल अनुसंदान संस्थान है कटक ठीके कटक में हैं याद रखे ना केंद्रिय चाउल अनुसंदान संस्थान कटक जोस्ट तो गाजर में लाल नारंगी रंग किस तर्थ के कारण होता है। लाल नारंगी रंग किस तत्यों के कारण होता है गाधर में वह आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा कैरोटीन के कारण काई के कारण होता है कैरोटीन के कारण महत्पूर्ण प्रस्टी एट ब्रून विज्ञान के जनक कौन है प्रश्णिक्रमांग के 69 ब्रून विज्ञान के जनक तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा बुरून विज्ञान के जनक है प्रोफेसर पी माहिस्वरी ठीक है प्रोफेसर पी माहिस्वरी ये बुरून विज्ञान के जनक माने जाते है मानव सरीर की सबसे लंबी हड़ी कौन सी है मानव सरीर की सबसे लंबी हड़ी बताना हमें प्रश्निक्रमांग 70 तो आपका बिल्कु सही आंसर होगा फीमर जांग की जो फीमर होती है ये मानव सरीर की सबसे लंबी हड़ी मान जाती है मूत्र का हलका पीडा रंग किस कारण होता है मूत्र का हलका फीरा रंग किस कारण होता है 71 तो आपका बिल्कुँ सही आंसर रगवा यूरो क्रॉम के कारण काई के कारण यूरो क्रॉम के कारण जो है मूत्र का रंग हलका फीरा रंग का होता है किस रोग में प्लेट प्लेट्स की संख्या कम होने लगती है प्रश्निक्रमांग 72 का उत्र बताना है वो रोग बताना है जिसमें प्लेट टेट्स की संख्या कम होने लगती है तो 72 का आंसर आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर होगा डैंगु रोग कौनसा होगा डैंगु बासपो सर्जन की तर मापी जाती है प्रश्निक्रमांग 73 यह मापी जाती है पोटो मीटर से कैसे पोटो मीटर बासपो सर्जन की तर मापी जाती है पोटो मीटर से अंगला question नेकलो, भारी जल का अणूसूत्र क्या है, भारी जल का अणूसूत्र बताना है प्रश्नक्रमानक Connect 74 तब आपका बिलको सही आंसर होगा H2O, यहां पर आपको सुधानना है दोस्तों, भारी जल का जो अनुसूत्र माना जाता है वो D2O माना जाता है क्या माना जाता है D2O लेकिन जलका माना जाता है तो H2O ठीक है यह जलका लिखा हुआ है जलका होता है H2O और D2O यह भारी जलका अनुसूत्र है ठीक है इसको याद रखेंगे सबी लोगों को याद रखना है सुद्य जल का pH मान होता है सुद्य जल का pH मान बताना है आपको कौन सा होता है 75 का सुद्य जल का pH मान तब आपका बिल्कुस सही आंसर होगा कितना 7 साथ होता है सुद्य जल का pH मान प्रतिवी दिवस कम मनाये जाता है? प्रस्टिकर मांग 76 बिल्को स्रैल सभी को आना चाहिे तो उठतर आपका हो जाएगा क्या? वाईश अपरेल को प्रतिवी दिवस मनाये जाता है चीक है? अब जोस्तों आपको बताना है प्रतिवी दिवस 2020 का विस्धाय क्या है पर उत्तर कमेंट में लिखना है तो उत्तर होगा क्लाइमेट एक्षन प्रतिवी दिवस 2020 का थीम थी अंगला है दोस्तों भारत का उत्तरी बिंदु बताना है आपको भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या होगा इंद्रा कॉल इंद्रा कॉल जो है यह वारत का सबसे उत्तरी बिंदु माना जाता है भारत का सबसे ठंडा पठार कौन सा है 79 भारत का सबसे ठंडा पठार बताना है हमें तो आपका बिल्कुश सही आंसर होगा लद्दाग यह भारत का सबसे ठंडा पठार माना जाता है दोस्तों सबसे ठंडा पठार लद्दाग संसार की छट किसे कहा जाता है 80 का उत्रवतना है तो आपका बिल्कुश सही आंसर होगा पामीर का पठार पामीर के पठार को कहा जाता है संसार की छट भारत की सबसे लंबी स्थल सबसे लंबी स्थल सीमा किस देश के साथ है बारत की सबसे लंबी इस्तल सीमा किस देश के साथ है प्रश्निक्रमां के 81 तो किस देश के साथ है वांगला देश किस के साथ है वांगला देश के साथ है बारत की सबसे लंबी इस्तल सीमा वांगला देश के साथ है अंगला कोश्चिन विस्तु का सबसे अधिक जनसंक्या घनत्त वाला मरुस्तल कौन सा है विस्तु का सबसे अधिक जनसंक्या घनत्त वाला मरुस्तल बताना इस 82 का प्रश्ण तो आपका बिल्कुस सही आंसर होगा थार, थार मरुस्तल जो कि भारत में है और विस्तु का सबसे अधिक जन संक्या गनत्त वाला मरुस्तल वाना जाता है, थार तो आपका बिल्कुस सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश में दुद्भा राष्ट युद्यान, ठीक है खेरा किस फसल का रोग है प्रश्णिक्रमांग 84 तो खेरा जो है वो धान किस फसल का रोग है धान का है ठीक है खेरा पूछा जाता है खेरा किस फसल का रोग है युद्धान का रोग माना जाता है टिक का किस फसल का रोग है टिक का प्रश्णिक्रमांग 85 टिक का किस फसल का र मुंख्फली का रोग है टिक्का अंगला कोस्टिन दोस्कों विश्व गौरईया दिवस का मनाया जाता है प्रश्निक्रमांक 86 विश्व गौरईया दिवस और आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा 20 मार्च को ठीके 20 मार्च को मनाया जाता है विश्व परहिया दिवस, विस्सु मिर्दा दिवस कमनाये जाता है, प्रश्निक्रमांग 87, विस्सु मिर्दा दिवस, सही आंसर है 5 दिशंबर को, कमनाये जाता है 5 दिशंबर को विस्सु मिर्दा दिवस, वर्चा की भूने गोल होने का कारण क्या है, प्रश्निक्रमांग 88, वर्चा की बूने गोल होने का कारण क्या है तो आपका बिलकुस सही आंसर होगा प्रश्च तनाओ क्या है प्रश्च तनाओ किस महादीप से होकर विशुवत कर्क और मकर्क तीनों रेखाएं गुजरती हैं तो कौन से महादीप से होकर गुजरती है प्रश्च निक्रमा के टी नाइन तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा फ्रिका महादीप से होकर के विश्वत करक और मकर इतीनों ही रेखाएं को जट्टी है जुगाली करने वाले पस्गों से किस ग्रीन हाउस गैस का जो निस्तरन होता है तो आपको बताना है जुगाली करने वाले पस्गों से किस ग्रीन हा जो है निस्रन होता है तो मीठ हैं गैस का निस्रन होता है ठीक है तो दोस्तों यहां पर हमारे महत्पूर बश्चनों पर हमने चर्चा की जो कि हमारे परेयावन से संब्द देते हैं रोज साड़े च्छा बजी इसी प्रकार आपकी किलास दरंतर लगेगी है ना करना है समिच जैन सेल्प स्टेडी क्लासे वाट्सअ नंबर दिया है तो वाट्सअ पर भी आप संपर कर सकते हैं ठीक है यूटूब पर सेल्प स्टेडी क्लासेश आपको नीचे चैनल का नाम दिख रहा होगा उस पर क्लिक करें तो चैनल खुलेगा ऊपर प्लेडिस्ट आपको मैं जाएगी ठीक है प्लेडिस्ट पर क्लिक करना और सारे के सारी वीडियो आपको प्लेडिस्ट में मिलेगे ठीक है और फेस्बुक पर सर्च करना है सुमिच जैन ट्वीटर पर सर्च करना है सुमिच जैन और टेलिग्राम ग्रुप से जड़ने के लिए सर्च करन है आई एए एफ इस्टेड़ी परेंगे